नमस्कार दोस्तों, मैं प्रणव आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल में जिसका नाम है डेडिकेटेड investments. अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आप सभी से गुजारिश करता हूँ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बाजू में आपको बेल आइकन मिलेगी तो आप उसको भी प्रेस कर लीजिए, तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस आते रहेंगे। तो जैसे आप सभी लोगों ने थंबनेल तो देख ही लिया है कि मैंने क्या डाला है, आज से कौन से वीडियो आने वाले हैं। तो सर अब जैसे मैं आपको डेली बेसिस पे nifty और bank nifty का पॉइंट ऑफ व्यू बताता था, ये आने वाले अगले वेनसडे तक मैं ये कुछ एक सीरीज चालू करूँ। मैंने आपको ट्विटर पे जो लोग जुड़े उनको पता है, मैंने ये डाल दिया था कि फ्रॉम ट्यूसडे और that is on twenty six of January, as today is a Republic Day, happy Republic Day to each and every one. तो आज मैं कुछ एक नई सीरीज चालू करने जा रहा था और उसमें अंदर मैं ऐड क्या कर रहा हूँ कि जैसे मैं nifty और bank nifty के बारे में आपको बताता हूँ सारी चीज़ें, उसी के साथ में मैं थोड़ा सा एक पॉइंट ऑफ व्यू ऐड कर रहा हूँ अबाउट बजट, कि इस बजट में हमको एडिशनली क्या पॉइंट ऑफ व्यू दिमाग में रखना है, उसके हिसाब से हमको क्या काम करना है। तो ये सारी चीज़ें मैं इसके अंदर ऐड करने वाला हूँ। उसका आज जो है ये सबसे पहला एपिसोड नंबर वन है, ठीक है। तो ऐसे आपके लिए वो छः एपिसोड आएंगे, पांच वीडियो आपके लिए और आएंगे। उसके बाद में अपन जैसा नॉर्मल काम करते हैं अबाउट nifty और bank nifty, वैसा अपन आगे में और करने वाले हैं, ठीक है। तो ये पेज को मैं कर देता हूँ बंद। उसके पहले एक डिस्क्लेमर, इस हफ्ते में मैं जो भी कुछ बताने वाला हूँ आपको, उसको ये पूरा एजुकेशनल पर्पस के लिए है, उसको समझना है आपको, उसके बाद में काम करना है। डिसीजन लेने के पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को एक बार ज़रूर पूछ लीजिएगा, या अगर कोई नहीं है, अगर आप खुद से डिसीजन लेते हो तो प्रॉपर रिस्क के साथ में काम उसके अंदर करना है। अब सबसे पहली बात मैं करता हूँ nifty की, कि nifty के अंदर में क्या मूवमेंट निकल के आती है। तो जो लोग टेलीग्राम पे जुड़े हैं उन सबको तो पता है, एग्जैक्टली एट 9:45 मैंने आपको सबको ये बोल दिया था कि भैया जिस प्रकार से यहाँ से nifty ने बाउंस लिया है, एक बार bank nifty दिखा देता हूं मैं, ये आ गया 15 मिनट में bank nifty. bank nifty ने जिस प्रकार का मूवमेंट बनाया है उसके हिसाब से मुझे लगता है कि bank nifty का यहाँ पे बॉटम ऑलमोस्ट बन चुका है, पर मैं थोड़ा सा ये डर के बोल रहा हूँ क्योंकि nifty का काम बाकी है। तो nifty जो है ये 250 तक आ चुका है और इसके नीचे एक जगह और आने की है क्योंकि इसका सेटअप अलग है, और वो सेटअप कैसा अलग है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। वो सेटअप ऐसा अलग है, आप चार्ट को ध्यान से देखना, अभी मैं कुछ दिखाने जा रहा हूँ आपको। जब भी किसी जगह से सेलिंग आती है ना सर, उस जगह से डायरेक्ट एक बड़ी कैंडल के साथ में सेल आता है और वहाँ पे कोई आदमी होल्ड करने को रेडी नहीं रहता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक दो बार रेजिस्टेंस मिला, फिर हम ऊपर चले, फिर यहाँ से एक बार नीचे गिरे, और इस बार जब हम इस जगह पे थे, आपको अच्छे से याद होना चाहिए, मुझे पता है आप सबको याद होगा, मैं बोल रहा था अगर यहाँ से नीचे बनाना ये डबल टॉप को फॉर्मेशन बना देगा। अब इसने अगर यहाँ से गिरना होता और इसी जगह से अगर ये गिरता तो हमारा टारगेट उस टाइम पे था 15,000 के आसपास।
और इसने जिस प्रकार का ऊपर में काम कराया और साइडवेज मोमेंटम के साथ में काम करा के लोगों को माल चिपका के फिर ये नीचे आया है। तो सर मैंने आपको क्लियर बोल दिया था, अगर इसके ऊपर हम चले जाते तो मेरा टारगेट ऊपर में रिवाइज हो जाएगा एंड द टारगेट इज 15,500। अब, अब बजट के टाइम पे क्या हो सकता है? बजट के टाइम पे मैंने आपको टेलीग्राम पे जितने लोग जुड़े सबको पता है, मैं फिर याद दिला देता हूँ। मैंने आपको बोला है कि पहले पुट वालों को खुश किया जाएगा, उनको बढ़िया सा पैसा दिया जाएगा, फिर हम अपने पेंडिंग टारगेट 15,000 तक जाएंगे और उसके बाद तो अभी ऊपर आने के बाद तो 15,500 तक हम जा रहे हैं, मतलब ये तो हो गया कि जाना ही है। अब उसके पहले क्या हो करना वाला है काम? उसके पहले काम ये हो सकता है कि भैया जिन भी लोगों ने यहाँ पे पुट में माल पकड़ा था उन लोगों ने ये मोमेंट देख के अपना जो पुट यहाँ पे काट नहीं पाए थे, उन लोगों ने अपनी पोजीशन पकड़ के रखी थी और इस जगह पे जहाँ पे ये खड़ी है उस जगह पे आके तो ये आराम से अपना पोजीशन बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनको दिख रहा है कि भैया यहाँ पे डबल टॉप बन गया है। एक बार हम नीचे आए थे छह सौ, छह सौ पचास के पास से, फिर हमने ऊपर जाने की कोशिश की, सर 750 तक गया है, फिर तो इसके अंदर स्ट्रेंथ ही नहीं है और ये नीचे आ चुका है। अब आपको सबको मेरी साइकोलॉजी पता है मैं कैसे काम करता हूँ, और ये वाली साइकोलॉजी इस हफ्ते थोड़ा सा और एक्सपर्टीज है उसके अंदर में और थोड़े कुछ एडिशनल पॉइंट्स है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये पॉइंट ये है कि सर इवेंट के टाइम पे जिस दिशा में कम लोग होते हैं उस दिशा के तरफ में मूवमेंट बनती है, क्योंकि जिस दिशा के तरफ में ज्यादा लोग होते हैं उन सबके स्टॉप लॉस काटे जाते हैं। तो आपको पता है 15,000 अपना पेंडिंग है और अब ये जिस जगह पे खड़ा है तो इस जगह पे अगर मुझे ये क्या शो कर रहा है कि प्रणव ऐसा है कि भैया 14,250 हमारे लिए दो बार रेजिस्टेंस था, आप यहाँ पे देख सकते हो 6 जनवरी को, फिर अगली बार अगेन 7 जनवरी को, फिर मैंने इसको सपोर्ट बनाया और मैं भागा हूँ। अब अगर कोई सिर्फ चार्ट एनालिसिस को पढ़ता है, कोई साइकोलॉजी यूज नहीं करता है, उसको क्या डिफरेंस दिखेगा? उसको दिखेगा कि यार ये तो रेजिस्टेंस था, अब ये सपोर्ट बन चुका था, सपोर्ट पे एक बार टेस्ट किया, दो बार टेस्ट किया, खड़ा हो चुका है यहाँ पे आके। मैक्सिमम लोग क्या करेंगे, they will wait for the market to break down, जिसके कारण ये अपनी पोजीशंस को बना पाए। अब मैं आपको सिंपल चीज बताता हूं, कभी भी मार्केट गिरेगा तो स्ट्रेट लाइन में कभी नहीं गिरता, वो गिरने ऐसे ये सपोर्ट है, सपोर्ट टूटने के बाद में यहां से ये गिरेगा, एक बार इसको टेस्ट करेगा फिर नीचे आएगा। अगर यही चीज मुझे ऊपर जानी है और मैक्सिमम लोगों को पुट की तरफ मुझे पोजीशन देके बिठाना है, तो क्या मैं ऐसा सेटअप बना सकता हूं क्या कि सपोर्ट के पास में खड़े रहो और मुझे एक चीज बताओ, अभी ये जिस जगह पे खड़ा है कोई कंफर्टेबल है यहाँ पे कॉल लेने के लिए? सारे स्टॉक्स गिर रहे हैं, nifty गिर रहा, bank nifty गिर रहा, मुझे बताओ कितने लोग यहाँ पे इंटरेस्टेड होंगे कॉल के अंदर में पोजीशन लेने के लिए? कोई नहीं, सब वेट कर रहे हैं। चलो भैया, एक निर्मला सीतारमन की कैंडल बनी थी, आपको याद है, बड़ी सी इतनी बड़ी कैंडल बनी थी 1800 पॉइंट की।
वैसी वाली मूवमेंट बन सकती है ऊपर या नीचे, ऐसे उम्मीद में है। और मैं आपको बता दूं ऊपर की तरफ में उम्मीद लेके बहुत कम लोग हैं, क्योंकि आजू बाजू की यूट्यूब के जो नॉइज मेरे को समझ में आ रही है, मैं देख रहा हूँ, और जितने भी पोजीशंस बनी है, जितना भी डेटा आप एफ I D S का डेटा देखते हो, क्लाइंट्स और प्रो का डेटा देखेंगे, उसके अंदर आपको समझ में आएगा कि पुट की तरफ में तो ज़्यादा बड़ी पोजीशन बन रही है। तो मार्केट उल्लू कैसा बनाएगा? पुराना सेटअप जो मैंने आपको बताया, कैसा सेटअप है वो, कि एक बार नीचे लाओ और यहाँ पे टेस्ट पे खड़ा करके छोड़ दो। अगर मुझे साइकोलॉजी नहीं आती ना सर, मैं लिख के देता हूं, मैं उस जगह पे पुट ही बाय करता और अपने घर में पुट ही लेके जाता। और आप इस बात को बहुत सारे लोग इसको मानेंगे, इसीलिए मैंने 14,100 का टारगेट नहीं काटा है अभी तक। मैंने 14,100 का टारगेट इसीलिए देके रखा है क्योंकि भैया जब तक आप सपोर्ट काटोगे नहीं, उसके नीचे आओगे नहीं, मुझे बताओ ना कि मैक्सिमम लोग पुट में पोजीशन लेंगे कैसे। That is the only thing which I am waiting for. इधर it will be done tomorrow और on the day of expiry और on the day of Friday, Saturday Sunday छुट्टी है, मंडे को बजट। तो अब हमको क्या करना है, अभी तो ये पहला वीडियो है, मैं आपका पहले वीडियो से माइंडसेट बना रहा हूं कि भैया आपको इस हफ्ते कैसे खुद को संभालना है। ये चीज़ें जो है वो सारी मैं छुपा भी सकता था, ये मैं मेरे तक भी रख सकता था, पर अगर थोड़ा नॉलेज है, अगर उसको अपन शेयर कर देते तो मुझे लगता नहीं कि उसमें कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। और अपना तो पैसा बन रहा है, साथ में किसी और का भी बन जाए, एटलीस्ट बने नहीं, नहीं बने that is secondary चीज़, पर लॉस तो ना हो उसको। तो अगर ये चीज़ भी मैं कर देता हूँ, मेरे कारण एक आदमी का भी भला हो जाता, तो my worth of making the video is done. तो अब मैं आपको चीज़ बता रहा हूँ कि nifty के अंदर में आपको क्या करना है। This is episode number 1। कल परसों फिर वीडियो आएंगे, थर्सडे को फिर वीडियो आएगा, फ्राइडे को वीडियो आएगा, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। अब आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि nifty इसके नीचे आता है तो 14,100 तक आपको प्रॉफिट बुक करना है और उसके बाद दूर हो जाना है। कुछ दिन पहले, 2 दिन पहले, 3 दिन पहले मैंने, तीन दिन पहले मतलब 3 दिन ट्रेडिंग डे पहले, मतलब लास्ट वेडनेसडे के आसपास मैंने एक टेलीग्राम पे मैसेज डाला है कि जहां से nifty का मैंने सेकंड ट्रेंड लाइन बनाई है, ये वाली, ये मैं लास्ट लेवल रखना चाहता हूं कि अगर गिरता है तो यहां तक ही गिरा सकता है। मुझे बताओ, ये तो पॉइंट ऑफ व्यू मेरा बिल्कुल सही कि 14,100 तक आके यहाँ पे खड़ा कर देगा तो ठीक है, पर अगर मैं, मैं ये पॉइंट मेरे दिमाग में ये भी विचार एक आ रहा है कि अगर इसने एक बड़ी रेड कैंडल यहाँ बना दी, ज्यादा नहीं गिरना है इसको, 250 पॉइंट ही गिरना है, 150 पॉइंट तो इसको वैसे अभी सौ डेढ़ सौ पॉइंट तो यहाँ तक आने के लिए गिरना है, उसमें अगर 100 पॉइंट भी ऐड कर दिया और 50 पॉइंट नीचे आके इधर इसने विक भी बना दी इंट्राडे के अंदर में, तो सर इनको इतना बड़ा रेड कैंडल का मूवमेंट दिखेगा। और आपने पिछले कई वीडियो में देखा है, जब जब रेड कैंडल बनी है मैंने आपको बोला है कि red candle is only for the point where you can make a position in the call, या उस कैंडल ने मुझे कंफर्मेशन दे दिया कि प्रणव अब तो मेरे को ऊपर जाना, मेरा काम हो गया।
और आपने देखा है, आप किसी भी मेरा पिछला वीडियो देख लो, पिछले एक डेढ़ साल से, एक साल से आप वीडियो देख लो, मार्च अप्रैल मई से सारे रेड कैंडल में मैंने आपको यही चीज बताया है। आज मैं आपको ये बता रहा हूँ, अगर ये फॉर्मेशन बनता हुआ दिखता है ना सर, किसी का भी दिल धक धक करेगा और वो आदमी वहां पे एक बार अपनी कॉल की पोजीशन तो हट ही जाएगा, वो छोटी बहुत क्वांटिटी या हेज करके पुट लेके आएगा। अगर मार्केट ने सेटअप बना दिया, नीचे आके यहाँ पे खड़ा कर दिया, जिस जगह पे खड़ी है 200 250 के आसपास, कोई नहीं लेगा सर कॉल। मैं इसी के लिए वेट कर रहा हूँ, अगर ये सेटअप बन जाए तो बहुत बढ़िया है, आपको इसके लिए ध्यान रखना है। ऊपर की तरफ में अगर जाता है, यहाँ से बाउंस लेता है तो 14,400 से लेकर 14,500 के बीच में बीच में बाउंस ले सकता है, पर उसके लिए पास अभी टाइम नहीं है, दो दिन बाकी, इसको जो भी करना है धमाका दो दिन के अंदर में करना है, अगर पुट वालों को फंसाना है तो। तो मुझे इसके चांसेस थोड़े कम लग रहे हैं, पर इंट्राडे के अंदर अगर ये चाहता है टाइम पास करना, गैप अप खोल के 14,400 तक आ सकता है, तो इसके लिए आपको रेडी रहना है और उसके साथ में आपको यहाँ पे बैठ के आराम से काम करना है, ठीक है। ये मैंने आपको nifty के बारे में बता दिया। अब मैं आगे चलता हूँ bank nifty की बात बताने के लिए। उसको बताने के पहले जो लोग मेरे bank nifty पेड कॉल्स के लिए इंटरेस्टेड, आप डायरेक्टली मुझे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं on the number eight seven double eight nine seven one two four eight. अपने चार्जेस है सिक्स थाउजेंड रुपीज़ मंथली। जिन लोगों ने एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपन किया उनके डायरेक्टली टेन परसेंट ऑफ है, तो चार्जेस है five thousand four hundred rupees monthly. अगर आप एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपन करवाना चाहते हो बिल्कुल करवा सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस पर जाकर डायरेक्टली क्लिक करिए, नाम नंबर लेकर सबमिट कर दीजिए, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। जो लोग long term के लिए अपना अच्छा हेल्दी पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं, जिसका सही टाइम अब आ चुका है, आखिरी टाइम है जो आ चुका है, जो भी इंटरेस्टेड उसके लिए जुड़ना चाहे जुड़ सकते हो। उसके चार्जेस है eight thousand hundred rupees monthly, जिसके अंदर मैं आपको मैं छह स्टॉक प्रोवाइड करता हूँ with a proper buying level, stop loss and target. अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ bank nifty के बारे में। bank nifty में <laughs> जो लोग मेरे पास सैटरडे संडे ट्रेनिंग के लिए थे, हम लोगों ने क्लियर डिस्कस कर लिया था कि हमको थर्टी वन थाउजेंड तक आना है। जहां पे ये खड़ा था इस जगह से, इसी जगह से बस ये कंफर्मेशन था कि आना है। और भगवान की कृपा इतनी अच्छी है कि उन्होंने एक दिन के अंदर में उतने जितने मेरे को एटीन थाउजेंड की फीस दी थी, एकदम स्मूथली बिना किसी टेंशन के उन्होंने एक दिन के अंदर में पैसा बना लिया। वो कैसे बना लिया? सिर्फ अपने लेवल को देख के। यहां से हमको नीचे आना चाहिए था, मार्केट ने खुश हमको थोड़ा खुश करने के लिए ऊपर में ओपन कर दिया। ऊपर में ओपन करने के बाद उनका मुझे मैसेज आता है कि सर आपकी लेवल टूटी थर्टी वन थाउजेंड फोर हंड्रेड, तो हमने पुट के अंदर में पोजीशन ली थी और आपने जैसे थर्टी वन थाउजेंड का टारगेट बताया था, चार सौ पॉइंट की हमने मूवमेंट ले ली, हमारा पूरा फीस का पैसा एक दिन में वापस। सर ये होता है, ये होता है अगर आप एक क्वालिटी स्टडी के अंदर में आते हो, आपको ऐसे रिटर्न मिलता है। उनको सर जितना पैसा देना था एक दिन में तो मिल गया ना, अब लाइफ टाइम के लिए एजुकेशन की वैल्यू सोचो कितनी ज़्यादा हो गई। तो जो लोग अठारह हज़ार सोच सोच के टेंशन में आते हैं, आप जिंदगी भर टेंशन में रहोगे। जिसको सीखना है वो आके सीख के चले जाता है, पैसा बना के निकालना चालू कर देता है। इसी जगह पे मैं कुछ अलग नहीं सिखाता, जो चीज़ सिखाता हूँ सर उस पर मैं काम करता हूँ, जो मेरे क्लाइंट्स को तो उस जगह पे मैं भी काम करता हूँ। हमने भी इसी जगह पे पोजीशन लिया था और हमने भी बुक किया था around one hundred and ten points in the put side.
एकदम बढ़िया ट्रेड हमारा बना था, हमने पुट के अंदर में बढ़िया पोजीशंस बनाई और आराम से काम किया। तो जो भी लेवल मैंने मेरे क्लाइंट्स को दिया था, आप जाके डायरेक्टली टेलीग्राम पे देख सकते हैं। जिनको फ्री कॉल टिप्स चाहिए वो लोग ना जुड़े। इस हफ्ते बहुत अच्छे अच्छे मैं अपडेट देने वाला हूँ टेलीग्राम के ऊपर। मैं माइंडसेट के बारे में जुड़ना है, साइकोलॉजी के बारे में जुड़ना है, लाइव मार्केट में कैसा क्या खुद को संभालना है, अगर उसके लिए जुड़ना है तो आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो। अब bank nifty ने क्या किया है, मैंने आपको बोला था कि nifty का सेटअप थोड़ा अलग है। nifty ने यहाँ से बाउंस लिया है, पर nifty में ऐसा है कि 14,100 तक आ सकता है, पर bank nifty जो है सर, bank nifty के अंदर में थोड़ी चाल अलग है। मुझे लगता है कि ये बॉटम बन चुका है और इसके हिसाब से अगर nifty नीचे आता है 100 तक तो ऐसा हो सकता है कि bank nifty यहाँ तक आ जाए, पर नहीं, nifty इसी लो तक आया, यहाँ पे जहां पे आना था इसको, तो bank nifty भी वहीं पे आ गया। मतलब जो सेटअप बनने का चांस मुझे nifty में लग रहा है, यहां से नीचे आके एक बार बाउंस लेके यहाँ पे खड़ा कर दे, वो मुझे लगता है bank nifty में बनेगा। उसके लिए हमको वन आवर के चार्ट में आना पड़ेगा। अगर मैं वन आवर के चार्ट में आता हूँ और आज मैं अगर आपसे पूछता हूँ सर क्या दिखता है आपको इस जगह के आसपास, ये जो फॉर्मेशन बना आपको यहाँ पे क्या दिखता है, मैक्सिमम लोग ये बोलेंगे सर ये तो यहाँ पे बढ़िया सपोर्ट बनाया था, वो सपोर्ट बना के बाउंस लिया और वो सर सपोर्ट पे आके खड़ा हो गया। एक बार ना सपोर्ट के पास से बाउंस लिया था, पर सर ये बाउंस में दम नहीं है और ये एक बार नीचे आ गया है। अगर <laughs> मैं को पुट वालों को फंसाना है, अगर मैंने सिंपल सा काम कर दिया bank nifty ने कि यहां से नीचे ला दिया और इस लेवल तक पहुंचा दिया और यहां से आके फिर यहां पे खड़ा कर दिया, कितने लोग पुट के अंदर में पोजीशन लेंगे, कितने लोग कॉल के अंदर में पोजीशन लेंगे। आ गई साइकोलॉजी समझ में? यही चीज मैं समझा रहा हूं। तो अगर nifty 100 पॉइंट नीचे आता है जिस जगह से खड़ा है, तो bank nifty में इतनी ताकत है कि वो एक बार ऐसी बड़ी वीक वाली कैंडल बनाए फिर ऊपर खींच ले। ये जो कैंडल दिख रही है ना आपको, ये सेम कैंडल सर 25 जनवरी नौ बज के पंद्रह मिनट वाली, ये सेम कैंडल इस जगह पे बना देता है ना सर, काम बन गया। तो अगर ऐसा होता है तो मैंने आपको दो दिन पहले वीडियो में बताया था थर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड तक मुझे लगता है, पर मुझे लगता नहीं कि नाइन हंड्रेड कोई इतना काम करेगा, थोड़ा जानबूझ के नीचे लाया जाएगा तो ज़्यादा मजा आएगी, तो खींच खींच के सेवन हंड्रेड तक आ सकता है। तो नीचे के लेवल आपको ये दो ध्यान में रखनी है। ऊपर में सर कुछ मत करो ना थर्टी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड कटने तक, एक बार कट जाए तो अच्छे ट्रेड में मजा लेंगे। तो ऊपर की तरफ में कॉल में मजा मत करो क्योंकि कॉल में ये मूवमेंट देगा नहीं, क्योंकि कॉल के अंदर में अगर प्रीमियम बढ़ाना चालू कर दिया तो सर पुट में कोई पोजीशन लेगा नहीं। तो पुट वालों को फंसाने के लिए कॉल के अंदर में जीरो मूवमेंट या कम मूवमेंट रखना पड़ेगा और जो पुट के अंदर में वो ज़्यादा मूवमेंट रखना पड़ेगा। तो ये मैंने प्रॉपर साइकोलॉजी सेटअप के साथ में बताया और मुझे पता है यूट्यूब पे कोई नहीं बताएगा। अगर ऐसी बात सही है जो मैं बता रहा हूँ तो वीडियो को सर लाइक बटन भी कंजूसी मत करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए आप सभी लोग देखते रहिए डेडिकेटेड investments. हम मिलते हैं एग्जैक्टली कल के एपिसोड में।